YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा भी कामना करता हूं आप सभी भाई बहन ठीक होंगे, बेहतर होंगे। हरियाणा सरकार तीन बड़े बड़े धमाके और तीन बड़ा बड़ा महाधमाका। हरियाणा खुद सरकार का बहुत बड़ा धमाका, दो दो हजार रुपए किसान किस्तों का भी धमाका। और साथियों हरियाणा सरकार 35 सेवाएं घर बैठे देने जा रही है, 22 सेवाएं उन्होंने दे दी हैं। गर्मी थोड़ी अधिक पड़ रही है और माफी चाहते हैं, दो दिन से हम जो है आपकी सेवा में उपलब्ध नहीं हो पाए। बहनों की शादी थी, आप सभी को पता है, तो साथियों उस वजह से हम दो दिन से आपको अपडेट नहीं दे पाए थे। बाकी अब अपडेट सबसे पहले मिलेगी, सबसे तेज मिलेगी और सटीक व विश्वसनीय मिलेगी संपूर्ण हरियाणा के अंदर। तो साथियों अब सबसे पहले धमाके पर चलते हैं। तो सरकार का धमाका यह है, जननायक जनता पार्टी के साथ गठबंधन तोड़ो, सरकार की छवि सुधारो, 25% नाराजगी तुरंत दूर हो जाएगी। तो दोस्तों गठबंधन को लेकर निर्दलीय विधायकों का प्रेशर और भारतीय जनता पार्टी का लगभग लगभग जितना प्रदेश शीर्ष नेतृत्व है या लोकल नेतृत्व है वो लगभग एक मत है कि भाई गठबंधन इनसे तोड़ लेना चाहिए। और इनकी जो फाइलें हैं जननायक जनता पार्टी की वो भी तैयार कर रखी हैं। तो ये गठबंधन टूटता है तो ज़्यादा विस्फोट या धमाके आपको देखने को नहीं मिलेंगे। जेजेपी आराम से अपने घर आ जाएगी, ज़्यादा कुछ जेजेपी करेगी नहीं, क्योंकि सब कुछ जो चिट्ठा है वो सब जानता है, हरियाणा प्रदेश की जनता जानती है। चार पांच जो घोटाले हुए हैं उनमें किसका नाम आ रहा है, चाहे वो शराब घोटाले हो चाहे वो धान घोटाला हो। और इन घोटालों की वजह से ही सरकार पर नकारात्मक छवि पड़ी। प्रथम जो कार्यकाल जो भारतीय जनता पार्टी का रहा था वो बेहतरीन कार्यकाल रहा था, लेकिन दूसरा जो कार्यकाल है इसमें जनता इस कदर नाराज है, इस कदर नाराज है, ये आज भी गठबंधन तोड़े तब भी ये बहुमत की स्थिति में नहीं आ सकते, तब भी ये चुनाव जीतने की स्थिति में आज की तारीख में भारतीय जनता पार्टी नहीं आ सकती। ये गठबंधन बरकरार रखें या गठबंधन अलग रखें। दूसरा बीजेपी का पॉलिटिक्स स्ट्रेटजी ये है कि भाई जाट वोट तीन डिवाइड हो जाए एक दूसरे, क्योंकि जाट जो मतदाता है 30 साल में प्रथम बार एक होने जा रहा है, वो लगभग लगभग कांग्रेस की तरफ मूव कर चुका है, उसमें अगर मगर कुछ नहीं है। 68 से 72% कांग्रेस की तरफ मूव कर चुका है जाट जो मतदाता है। वो चाहे उनके पास मजबूत विकल्प ना हो, चाहे उनको लगता हो कि कांग्रेस अब की बार का सत्ता में आने वाली है। और आपने देख क्या होगा, अब तो समाचार पत्रों में भी आ रहा है, हवा चल चुकी है, आंधी तूफान का जो है वो बनेगा जब 2024 का आम विधानसभा चुनाव आएगा। मैं स्वयं किसी भी पार्टी या राजनीतिक दल से वो नहीं रखता, मेरा तो सरकार का, मेरा तो योजनाओं का काम होता है। बाकी जब ये सबसे बड़ी ब्रेकिंग चल रही है, यहाँ कहे कि जेजेपी को तुरंत नमस्ते कर देनी चाहिए, जो निर्दलीय विधायकों के प्रमुख है। मुझे लगता है भाजपा जल्दी जेजेपी से गठबंधन तोड़ लेगी। यहाँ विप्लव देव है, अपने जो बड़े बड़े बयानों के लिए मशहूर, अगर दो दलों का गठबंधन चलाना है, संयुक्त परिवार आपको चलाना है, तो विप्लव देव जैसा व्यक्ति अगर परिवार में, तो परिवार संयुक्त नहीं हो सकता, क्योंकि वो अपने बयानबाजी के लिए मशहूर हैं।
त्रिपुरा के मुख्यमंत्री की जो कुर्सी थी उन्हें अपनी बयानबाजी के कारण ही छोड़नी पड़ी थी। देश स्तर पर जो है बयानबाजी करने लग गए थे, उतनी बयानबाजी जो ना प्राइम मिनिस्टर ने की ना और अन्य ने की। तो यहाँ विधायकों ने कहा भाजपा को अकेले बनानी चाहिए, गोपाल कांडा उन्होंने। और अगर सरकार के पास समर्थन की हम बात करें तो भाजपा के इकतालीस निर्दलीय टोटल दस जीत कर आए थे, जिनमें छह निर्दलीय विधायक हैं। जो बिल्कुल खुला समर्थन सैंतालीस, अड़तालीसवां विधायक हलोपा का है कांडा साहब, और उनचास में रणजीत चौटाला है, उनचास विधायक हो गए। पचासवां विधायक यहाँ जो है अन्य और भी विधायक जो सरकार को सशर्त समर्थन देंगे, बिजली मंत्री रणजीत सिंह चौटाला वो सरकार को समर्थन देंगे। साथियों उनचास ये हो गए। जननायक जनता पार्टी के दस में से सात विधायक सरकार को समर्थन देंगे, छप्पन हो गए। और साथियों यहाँ जो इन्होंने उन्होंने भाई ये जो दैनिक सवेरा उन्होंने अड़तालीस विधायकों का समर्थन बताया है, जब जबकि हमारे जो सोर्स हैं हम अपने सोर्स के हिसाब से कह रहे हैं पाँच से छह विधायक जो लगभग लगभग जननायक जनता पार्टी के वो मलाई खाने बीजेपी में जाएंगे। बीजेपी में जाकर ऐन चुनाव के समय पर धोला झंडा लेंगे, धोला झंडा से चुनाव लड़ेंगे और इंडियन नेशनल लोकदल प्रवेश करेंगे, क्योंकि कांग्रेस में उनकी एंट्री बैन कर दी गई है। जेजेपी के किसी भी नेता को कोई टिकट नहीं देना है, चाहे कांग्रेस उस सीट को हार रही हो तब भी जेजेपी के नेता को टिकट नहीं देना, ये मौका परस्त नेता है। तो साथियों देवेंद्र बबली पंचायत मंत्री का रुख सीएम साहब की तरफ ज्यादा है, बाकी प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला है, तो जेजेपी के साथ तो नहीं जाएंगे, वो जाएंगे तो बीजेपी के साथ ही अपना मंत्री पद बचाएंगे और फिर धोले झंडे से चुनाव लड़ेंगे, सफेद झंडे से चुनाव लड़ेंगे। तो ऐसे और भी विधायक हैं, जेजेपी के विधायक कहीं के नहीं रहे हैं, जो है जेजेपी की हालत बहुत खस्ता हो चुकी है, इसमें अगर मगर कुछ नहीं है, उससे भी बुरी खस्ता हालत बीजेपी की हो चुकी है, दोनों की हालत खस्ता है, इसीलिए अब एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ रहे हैं। बाकी दुष्यंत चौटाला साहब ने बहुत अच्छा एक गठबंधन अगर किसी को चलाना है, एक संयुक्त परिवार अगर किसी को चलाना है तो उस परिवार के अंदर दुष्यंत चौटाला जैसा व्यक्ति होना चाहिए, वो परिवार को लंबा चला देते हैं। दुष्यंत चौटाला ने वास्तव में एक गठबंधन धर्म को निभाया है। देखो मैं उनकी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी से मैच नहीं करता और ना मैं किसी, मैं तो चारों पार्टियों किसी कोई मेरा वो नहीं है, मैं तो घोषणा पत्र चारों को देखता हूँ, जिसका अच्छा लगता है उसी को अपना वोट कास्ट कर देता हूँ, मेरा किसी के साइड कोई फेवर नहीं होता। बाकी जो चल रहा है प्रदेश के अंदर उसे बताने का फर्ज व कर्तव्य मेरा भी बनता है। तो जो हमें जनता फीडबैक पे ज़्यादा रहता है। तो भाई यहाँ जो है लगभग पचपन विधायक इनके साथ रह जाएंगे, सरकार फूटेगी नहीं। यहाँ विप्लव देव जी से निर्दलीय ने बात की और भाई यहाँ सीएम साहब को पूरा फीडबैक दिया। अब जो है शनिवार को जो है ओम प्रकाश धनखड़ जी से मुलाकात करेंगे, फिर रविवार को आरएसएस के नेताओं से बात करेंगे। मंत्री बनने की चाहत चार निर्दलीय विधायक मंत्री बनने के लिए जो निर्दलीय विधायक वो कर रहे हैं गो गोलबंदी कि भाई जेजेपी वाले खाते के जो मंत्रालय हैं वो हमारे पास आ जाए।
तो इसलिए ये वो कर रहे हैं। अगली खबर की ओर चलते हैं। भाई तुम्हारी जो पीएम किसान वाली किस्त है पंद्रह जून तक की केवाईसी करवा लें। यदि आप पंद्रह जून तक की केवाईसी नहीं करा, आज इस पर जो है जेपी दलाल कृषि एवं पशुपालन मंत्री हैं, हमारे किसान मंत्री हैं जेपी दलाल साहब, उन्होंने कहा कि यदि आप जो है पंद्रह जून तक की केवाईसी नहीं करवाते हो तो भाई आपकी जो दो दो हज़ार रुपये जो आपके किसानों के आते हैं वो रोक दिए जाएंगे। तो यहाँ जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के जो दो दो हज़ार रुपये का लाभ ले रहे हैं, पंद्रह जून से पहले अपनी केवाईसी करवाना सुनिश्चित करें। दलाल ने कहा कि पीएम किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त तब तक किसानों के खाते में नहीं आएगी जब तक ई केवाईसी जारी नहीं, ई केवाईसी नहीं होगी। तेरह किस्त आ चुकी है, चौदहवीं किस्त अपना ई केवाईसी जल्द से जल्द करवाएं और अपना दो दो हज़ार रुपये का तोहफा माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की जो है उससे लें। उस साथियों तोहफा देते हैं पीएम साहब, ये बहुत अच्छा कदम ये जो है केंद्र लेवल पर अच्छा कार्य कर रही है केंद्र सरकार, जबकि स्टेट लेवल पर फेल है, बिल्कुल जीरो बटे जीरो है, जीरो दस में से जीरो अंक मैं स्टेट पर दूंगा। और इस सरकार ने तो जमा नाश कर दिया बिल्कुल, जो फिर फिलहाल वाली सरकार चल रही है, ये जनता का कहना मेरा कहना नहीं है। Family Id से बीपीएल जारी किया, अच्छा किया, बहुत बेहतरीन किया, लेकिन इंप्लीमेंट सही ढंग से नहीं हो पाई। जो बड़े परिवार थे वो बीपीएल का लाभ ले गए, जो गरीब परिवार था उन्हें पता नहीं था, वो बेचारे बाहर हो गए। साथियों अगली खबर, परिवहन विभाग की लाइसेंस वगैरह की ये जो बाईस सेवाएं हैं, परिवहन यानी वाहन से रिलेटेड जो बाईस सेवाएं थी उन सभी का जो है वो बाईस सेवा तो वो कर रखी है, जैसे लाइसेंस सात दिन में बनेगा, रिन्यू दस दिन में होगा, तीन दिन के अंदर रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा, आरसी सात दिन के अंदर मिल जाएगा। ये बाईस सेवाएं जो है सरकार ने ऑनलाइन कर दी हैं। दो हज़ार बाईस नवंबर में ऑनलाइन की थी, जब हुई थी मैंने इसका आपको जो है पूरा डिटेल्ड बताया था, चाहे स्वामित्व का हस्तांतरण हो या फिर गिरवी जारी रखना हो या फिर पते में बदलाव करना हो या फिर गाड़ियों का नया परमिट जारी करना हो या परमिट का रिन्यूअल होना हो, किराया खरीद समझौता हो, अस्थायी परमिट हो, रजिस्ट्रेशन फीस हो, मोटर वाहन के रजिस्ट्रेशन हो, फिटनेस सर्टिफिकेट हो, फीस के बदले वो हो, मोबाइल नंबर अपडेट कराना हो, और इसके अलावा लाइसेंस जारी करना हो, लाइसेंस का रिन्यू हो, लाइसेंस को ट्रांसफ़र करना हो, लाइसेंस में पते का बदलाव करना हो, तो ये सभी जो है सात दिन दस दिन का टाइम ऑनलाइन ये सारी चीज़ें होने लगी थी। तो अब इसमें तेरह सेवाएं और प्रदेश सरकार जोड़ने जा रही है। वाहन यानी गाड़ी से जुड़ी हुई पैंतीस सरकारी सेवाएं जो है आपको घर बैठे ऑनलाइन एक क्लिक के माध्यम से मिलेंगी, आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा और उसमें टाइम निर्धारण कर दिया जाएगा। तो फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।